आजी विस्टा जी धन्यबाद मेडम आपने मुझे इस बजेट सेशन में बोलने का अनुमति दिया एक तो हम जैसे युवास आंसत बड़ी उम्मिद लेकर के आते हैं कि सदन में विपक्ष के नेताओं को सुनेंगे और कुछ शीखेंगे आज बड़ी निरासा हुई और मैं बित्यमंत्री जी से ये भी निवेदन करता हूँ कि अपने जवाब में जरा एक बार अच्छे से बजेट दुबारा हमारे सब साथियों को बता दे क्योंकि अधिर जी जो है किसी राशन की दुकान से सारी राशन की लिस्ट लिया है और उसके अलाबा उनके बजट में कु इस इस्तिती में है उसके बावजुद भी ये हिंदुस्तान ने दिखाया है कि अगर इरादे नेक हो गरीबों के सेवा करने की इच्छा हो और इच्छा सकती हो तो कोई भी बड़ा सा बड़ा संकट को भी आउसर में बदल करके देश के लिए काम किया जा सकता है ये हमने इस कोईट संकट के समय में देखा मैं बाकी नंबर्स की बात नहीं करूँगा मेडम क्यूंकि मैं दारजलिंग पाहर से आता हूँ कुछ विशेस बाते ऐसी थी जो खास करके नौर्थिस्ट या बोर्डर के इलाके के लिए बहुत ऐसी योजना ही थी जो आने वाले समय में उनकी दिसा और दिसा को बदल के रख देगी एक बोर्डर से लगे वे जित्ते भी गाव है उनके लिए जो योजना लेकर की आई है भारे सरकार वाइबरेंड विलेज के नाम से इससे दारजलिंग जैसे और नौर्थिस के पाड़ी छेतर को बहुत लाब होगा क्योंकि द पे की विवस्ता और पोस्ट ओफिस की सेवा को बैंक की सेवा के रूप में जोडने की योजना हो या हर घर जल जैसी योजना हो ये सब हमारी छेतरे के लिए बहुत लाबकारी है एक दो विशे में जरूर रखना चाहूंगा कि हमारे छेतर में रोड की भहुत सारी जो है योजनाएं अभी चल रही है मैं वित्यमंत्री जी से निवेदन करता हूँ कि जादा से जादा फंड हमारे जैसे पिछड़े हुए छेत्रों को मिले अन्त मैं एक ही बात मैं रखना चाहूंगा सर आज जिस स्तेजी के साथ जो है देश विकास कर रहा है और मोदी जी के नेत्रुत्यों में जिस स्तेज गती के साथ देश आगे भढ़ रहा है इतनी सारी योजनाएं है लेकिन मुझे ये दुख के साथ कहना पड़ता है कि दार्जिलिंग में ऐसी कोई भी योजनाएं नहीं पहुंचती उसका मुख्य कारण ये है कि 2005 से अभी तक कोई पंचायत के चुनाव हुए नहीं कोई एलेक्टेट बोधी वहाँ पे काम करता नहीं सांसद और विदायक की पश्चिम बंगाल में चलती नहीं और पश्चिम बंगाल खुदी 35 साल जब CPM ने राज किया 2 लाग करोड का करजा था पिछले 11 साल में एक करजा बढ़के 6 लाग करोड के पार हो गया है और कोई भी योजना नहीं पहुशती और जब आजाती के समय दार्जिलिंग नंबर 1 पे था एसिया में सबसे पहली बिजली दार्जिलिंग में आई थी लेकिन जान बूच के गलत नियत और इरादो के कारण दार्जिलिंग आज CPM TMC के कारण पिछड़ा है और 86 के बाद लगातार आंदोलन होते रहे हैं अलक राज्य की मांग उड़ती रहती है और हमारी सरकार ने भी पार्टी ने भी ये कहा है कि हम स्थाई राजनितिक समादान करेंगे उसके लिए टॉक्स भी चल रहा है मेरी दोई विंतिये सर कि स्थाई राजनितिक समादान जल से जल हो जिससे जो मोदी जी की योजना है उसका लाब दार्जिलिंग की जनता को मिले और जो गोर्खाओं की जो भावना उसके कदर के रूप में उसके हिसाब से इस्ताई राजनितिक समाधानों और इसके साथ ही गोर्खाओं में 11 जाती ऐसे हैं जो ST के लिस्ट से छुटे हुए हैं 1931 और 1941 के जो लिस्टे उसके वहां तक भी ये ST थे लेकिन उसके बाद से उस लिस्ट से बाहर हो गए हैं ये बहुत लंबी और पुरानी उनकी मांग है मैं सर आपके माध्यम से भारत सरकार से ये निवेदन करता हूँ कि जारजिलिंग की जो गरीमा है उसको देखते हुए ये सारे मुद्दे हमारे छेतरे के लिए जल से जलो आपने समय देए इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद